तो हेलो दोस्तों, क्या हाल है? आज मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप स्पीड मीटर को अपने Taskbar में कैसे ला सकते हैं और जो internet speed meter है वो Taskbar से ही आपको लाइव अप डाउन डेटा दिखाता रहेगा। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। नॉर्मली आप कितना स्पीड से आपका इंटरनेट काम कर रहा है वो आप टास्क मैनेजर में ही देख सकते हैं। जैसे यहाँ पे मैं राइट क्लिक करके यहाँ पे टास्क मैनेजर में जा रहा हूँ तो यहाँ पे परफॉर्मेंस जो है वहाँ पे जाके आप यहाँ पे इथरनेट में जाके आप देख सकते हैं कि कितना केबीपीएस डेटा रिसीव या फिर सेंड हो रहा है। Taskbar में देखने के लिए हम लोग एक थर्ड पार्टी एप्लीकेशन का यूज़ करेंगे। उसके लिए हम सबसे पहले माइक्रोसॉफ्ट स्टोर में जाएंगे। यहाँ पे देखिए माइक्रोसॉफ्ट स्टोर है, यहाँ पे आप खोलेंगे इसको। खोलने के बाद यहाँ पे ऊपर जो सर्च बार है वहाँ पे जाके क्लिक करेंगे और वहाँ पे लिखेंगे Net Speed Meter और एंटर प्रेस करेंगे। यहाँ पे देखिए बहुत सारा आपको एप्लीकेशंस मिलेंगे, इसमें से आपको डाउनलोड करना है ये वाला Net Speed Meter और इसका लोगो आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो कंपनी प्रोवाइड कर रहा है ये सॉफ्टवेयर, इसका नाम है ज़ीरो बाइट। याद रखिए यही वाला आपको लेना है और ये बिल्कुल फ्री है। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे गेट में क्लिक करना है तो ये स्पीड मीटर को डाउनलोड करना शुरू कर देगा। इसमें थोड़ा वक्त लग सकता है। देखिए ये इंस्टॉल हो रहा है और देखिए इंस्टॉल हो गया है। यहाँ पे ओपन का ऑप्शन दिया गया है। नेक्स्ट आपको इसको ऑन करना है। इसके लिए आप यहाँ पे ओपन पे क्लिक कर सकते हैं या फिर ये स्टार्ट में जाके आपको Net Speed ऊपर मिल जाएगा। तो आपको इसको पहले ओपन करना है। तो दोस्तों ओपन करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं स्पीड मीटर यहाँ पे शो कर रहा है और अप डाउन का स्पीड भी यहाँ पे दिखा रहा है। तो इसको कैसे आप यहाँ पे Taskbar में ला सकते हैं। जैसे मैं इसको अगर मूव करूँगा तो ये डेस्कटॉप में कहीं पे भी जा सकता है, लेकिन मैं इसको ये Taskbar में इसको अटैच करूँगा। उसके लिए आप यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए कीप इन Taskbar लिखा हुआ है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने से क्या होगा, ये जो स्पीड डेटा है ये Taskbar में जाके अटक जाएगा और आप कुछ भी काम कर रहे हो ये डेटा स्पीड आपको दिखाता रहेगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ इस वीडियो को देख के आपको हेल्प हुआ है। अगर हुआ है तो ज़रूर वीडियो में एक लाइक कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो दोस्तों मिलता है नेक्स्ट वीडियो में।